गुड मॉर्निंग बच्चों। गृह विज्ञान ग्यारहवीं होम साइंस के ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। बच्चों, अभी हम यूनिट टू का चैप्टर सेवन पढ़ रहे थे, जिसका शीर्षक है किशोरावस्था में व्यक्तिगत भिन्नताएँ। बच्चों, पिछली कक्षा में हमने व्यक्तिगत भिन्नता क्या है, यह व्यक्ति में किन किन रूपों में पाया जाता है, व्यक्तिगत भिन्नता की परिभाषा क्या है? तथा किशोरावस्था में एक ही लिंग के और एक ही आयु के व्यक्तियों के बीच पाई जाने वाली व्यक्तिगत भिन्नता के बारे में विस्तार से पढ़ा था। बच्चों, पिछली कक्षा में हमने पढ़ा कि सभी मनुष्य की रचना ईश्वर ही करते हैं, परंतु इसके बावजूद भी सब में थोड़ा बहुत अंतर देखने को मिलता है। यह अंतर उनके रंग रूप, शारीरिक गठन, बौद्धिक क्षमता, योग्यता इत्यादि में स्पष्ट रूप से देखने को मिलती है। इतना ही नहीं, एक ही माता-पिता के संतान होते हुए भी सभी में थोड़ा बहुत अंतर अवश्य होता है। यह अंतर उनके शारीरिक आकार प्रकार या फिर उनकी योग्यताओं में हो सकता है। बच्चों, कुछ भिन्नताएँ ऐसी होती है जो मनुष्य जन्मजात लेकर पैदा होता है, परंतु कुछ भिन्नताएँ वह अपनी योग्यता और क्षमता के बल पर प्राप्त करता है। बच्चों, हमने पढ़ा कि एक ही आयु के सदस्यों में हमें अंतर देखने को मिलता है। चाहे वह बालक हो, बालिका हो, किशोर हो अथवा किशोरी हो। एक ही आयु के बालकों के समूह में सभी बालक रंग, रूप, आकार, प्रकार और योग्यताओं में एक दूसरे से भिन्न होते हैं। उसी तरह एक ही आयु वर्ग के किशोर के प्रत्येक सदस्य एक दूसरे से बहुत कुछ भिन्न होते हैं। पिछली कक्षा में हमने व्यक्तिगत भिन्नता क्या है इसकी परिभाषा के बारे में भी पढ़ा था। इसके बाद हमने एक ही लिंग यानी समलिंगीय व्यक्तियों के बीच पाई जाने वाली व्यक्तिगत भिन्नता के बारे में विस्तार से पढ़ा था। यह भिन्नता उनके शारीरिक गुणों, सामाजिक गुणों, संवेगात्मक गुणों तथा रुचियों में किस प्रकार पाई जाती है, इसके बारे में विस्तार से पढ़ा था। आज हम लोग विषमलिंगियों में पाई जाने वाली व्यक्तिगत भिन्नता के बारे में पढ़ेंगे। बच्चों, जिस प्रकार समलिंगीय तथा एक ही आयु वर्ग के व्यक्ति, चाहे वह किशोर हो अथवा किशोर किशोरी के विकासात्मक प्रक्रिया में काफी अंतर पाया जाता है, ठीक उसी प्रकार से विपरीत लिंग के किशोर एवं किशोरी के विकास में भी काफी अंतर पाया जाता है। भले ही उनकी आयु एक समान क्यों न हो, उनके बीच यह अंतर जन्म के समय से लेकर ही दिखाई पड़ने लगता है। दोनों के विकास का क्रम भी प्रायः एक समान होता है, फिर भी उनके शारीरिक बनावट, लंबाई, चौड़ाई, वजन, संवेदात्मक क्षमता तथा क्रियात्मक क्षमताओं का स्तर एक दूसरे से काफी भिन्न होता है।
ये सारी बातें वंशानुक्रम, पोषण, जन्म के पहले तथा जन्म के बाद शिशु की देखभाल जैसी परिस्थितियों पर भी निर्भर करता है। प्रायः यह देखा गया है कि जन्म के समय लड़का लड़की से लंबा और भारी होता है। इतना ही नहीं, समान आयु का होते हुए भी लड़की लड़कों से पहले बोलना शुरू करती हैं। बालिकाओं का अस्थायी दांत भी बालकों से पहले आता है। जब बालक या बालिका बाल्यावस्था में आते हैं, तब उनके क्रियाकलाप एवं खेल खेलने के तरीके में भी अंतर दिखाई पड़ने लगता है। लड़कियाँ खाना बनाना, गुड़ियों के साथ खेलना, घर बनाना, घर सजाना इत्यादि स्त्रियोचित खेल खेलना पसंद करती हैं, जबकि लड़के चोर पुलिस, दुकानदार, ड्राइवर, डॉक्टर जैसे पुरुषोचित खेल खेलना पसंद करते हैं। बालक अधिकतर वैसे खेल खेलना पसंद करते हैं जिसमें वे शारीरिक रूप से अधिक क्रियाशील रहें, जैसे फुटबॉल खेलना, क्रिकेट खेलना, दौड़ धूप करना इत्यादि। बाल्यावस्था में जहाँ बालकों का मित्र समूह बड़ा होता है, वहीं बालिकाओं का मित्र समूह छोटा एवं सीमित होता है, जो आपस में एक दूसरे से काफी घनिष्ठ होती हैं। बाल्यावस्था के समाप्ति के कुछ पहले तथा किशोरावस्था के आरंभ में किशोर तथा किशोरियों में वृद्धि स्फुरन होता है। यहाँ भी दोनों में काफी अंतर देखने को मिलता है। अर्थात बालिकाओं में बालकों से एक वर्ष पूर्व ही वृद्धि स्फुरन हो जाता है। पहले वृद्धि स्फुरन होने के कारण बालिकाएँ बालकों से लंबी होती हैं तथा उनका भार भी बालकों से अधिक होता है। ग्यारह वर्ष की आयु में बालिकाओं की लंबाई जहाँ अंठावन इंच यानी 58 इंच तथा भार 88.5 पाउंड होता है, वहीं 11 वर्ष के बालक की लंबाई 70 वहीं 11 वर्ष के बालक की लंबाई 57.5 इंच तथा वजन 85.5 पाउंड होता है। अर्थात 11 वर्ष की बालिका की लंबाई 58 इंच और वजन 88.5 होता है। वहीं 11 वर्ष के बालक की लंबाई 57.5 इंच और वजन 85.5 पाउंड होता है। अर्थात यहाँ भी दोनों के लंबाई और शारीरिक वजन में अंतर देखने को मिलता है, यद्यपि दोनों की आयु एक समान होती है। यद्यपि बालकों का वृद्धि एवं विकास देर से प्रारंभ होता है, उनके विकास की प्रक्रिया परंतु यद्यपि बालकों का वृद्धि एवं विकास देर से प्रारंभ होता है, इसके बावजूद भी उनके विकास की प्रक्रिया लंबे समय तक चलती है। वे लड़कियों से ना सिर्फ लंबे हो जाते हैं, बल्कि शारीरिक रूप से भी उनकी लंबाई, चौड़ाई और वजन में लड़कियों से अधिकता आ जाती है। अर्थात उनका शारीरिक लंबाई, चौड़ाई और वजन लड़कियों से ज़्यादा हो जाता है। उनकी मांसपेशियां सुदृढ़ तथा शरीर बलशाली हो जाता है। किशोरावस्था में दोनों के लैंगिक विकास में भी अंतर पाया जाता है। किशोरियों का लैंगिक विकास प्रायः तेरह वर्ष की अवस्था में शुरू हो जाता है, जबकि किशोरों का लैंगिक विकास चौदह से पंद्रह वर्ष की आयु में शुरू होता है। जहां तक परिपक्वता की बात करें तो किशोरियां किशोर से पहले परिपक्व हो जाती हैं। किशोर जहां 20 से 21 वर्ष की अवस्था में परिपक्व होते हैं, वहीं किशोरियां 18 वर्ष की अवस्था में ही परिपक्व हो जाती हैं। किशोरावस्था में किशोर तथा किशोरियों के संवेगात्मक व्यवहार में भी काफी अंतर होता है। किशोरियां जहां संवेगात्मक रूप से संवेदनशील और अंतर्मुखी होती हैं, वहीं किशोर मस्त, लापरवाह तथा तत्क्षण उत्तेजित होने वाले होते हैं। अर्थात किशोरियां अपने क्रोध, दुख, वेदना इत्यादि को अपने मन में दबा लेती हैं, वहीं किशोरों का संवेग मुखर होता है, अर्थात वे अपना संवेग दबाते नहीं बल्कि तत्क्षण प्रकट कर देते हैं।
किशोरावस्था में किशोर तथा किशोरियों के सामाजिक विकास तथा गुणों में भी काफ़ी अंतर होता है। इस आयु में किशोरियों की अपेक्षा किशोर अधिक सामाजिक होते हैं। वे सामाजिक गतिविधियों तथा कार्यक्रम में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेते हैं। वहीं किशोरियाँ अपने घरेलू कार्य में माता का हाथ बटाना ज़्यादा पसंद करती हैं। यद्यपि किशोरी भी किशोर के समान सामाजिक गुणों से पूर्ण होती हैं और आवश्यकता के समय सामाजिक कार्यक्रमों में खुलकर भाग लेती हैं, परंतु स्त्री सुलभ गुणों के कारण अधिकतर किशोरी घरेलू क्रियाकलाप को ही अधिक महत्व देती हैं। किशोरावस्था में व्यवसाय के चयन को लेकर भी दोनों में भिन्नता पाई जाती है। किशोर अपने भावी व्यवसाय के प्रति सचेत हो जाता है। वह ऐसे व्यवसाय का चयन करना चाहता है जिससे उधे उसे अधिक से अधिक धन लाभ हो सके, ताकि वह अपने पारिवारिक उत्तरदायित्वों को भली भांति पूरा कर सके। तो दूसरी ओर अधिकांश किशोरियाँ अपने भावी वैवाहिक जीवन के बारे में सोचने लगती हैं और उसी की तैयारी में लग जाती हैं। हालाँकि वर्तमान समय में ऐसा नहीं है। अभी किशोरियाँ भी अपने व्यवसाय के चयन को लेकर काफ़ी सजग हो गई हैं। वह भी नौकरी करके या स्वयं का व्यवसाय करके अपने पैरों पर खड़ी हो रही हैं और आर्थिक रूप से अपने आप को सुदृढ़ कर रही हैं। किशोरावस्था में किशोर तथा किशोरियों के रुचियों में भी काफ़ी भिन्नता पाई जाती है। किशोर जहाँ खेलकूद, राजनीतिक, विषमलिंगी विषमलिंगीय मित्र बनाना तथा अन्य बाह्य विषयों में रुचि लेते हैं, वहीं अधिकांश किशोरियाँ अपने आप तथा अपने व्यक्तित्व को अधिक आकर्षक और प्रभावी बनाने में लगी रहती हैं। वह अपने गुणों को अपनाती हैं। वह ऐसे गुणों को अपनाती हैं जो उन्हें भावी जीवन में मदद करें और भविष्य में उन्हें किसी प्रकार का कष्ट ना हो। इस प्रकार हम देखते हैं कि जन्म के समय से ही एक समान आयु रहने पर भी बालक तथा बालिका के विकास की प्रक्रियाएँ एक दूसरे से भिन्न होती हैं। उनके सामाज, शारीरिक गुणों, मानसिक, सामाजिक एवं संवेगात्मक गुणों में भी काफ़ी अंतर होता है। यह विभिन्नता एक समान आयु के समलिंगीय तथा विषमलिंगीय दोनों में पाई जाती है।
उनके दृष्टिकोण, गुण, संवेदात्मक क्षमता, रुचि तथा समायोजन के तरीके में भी भिन्नता देखने को मिलती है। इन व्यक्तिगत भिन्नताओं के लिए वंशानुक्रम, वातावरण, पोषण, स्वास्थ्य इत्यादि जैसे कारक उत्तरदायी होते हैं। धन्यवाद।